गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स अभी हम लोग एक्सरसाइज करेंगे चैप्टर नंबर टू का a tiger in the zoo ठीक है बच्चों? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यू वर्ड्स मैं आपको पहले ही लिखा चुकी हूँ। यहाँ पे है व्हाट दे मीन ये सारे वर्ड्स इनके मीनिंग आप पढ़ लेंगे। विविड स्ट्राइप्स यानी क्लियर स्ट्राइप्स यानी क्लियर धारियाँ। क्वाइट रेज क्वाइट रेज यानी कि गुस्से, गुस्सा है लेकिन शांत है क्योंकि आप को ये पता है कि आप यहाँ पे कुछ नहीं कर सकते हैं ना? तो क्वाइट रेज गुस्सा लेकिन जो आपको, आप कुछ नहीं कर सकते हैं। लर्किंग यानी छुप करके कुछ चीज़ करना, ठीक है, कि आपको कोई देख ना ले दैट इज़ लर्किंग फैंग्स क्या होते हैं? जो आपने शेर के और टाइगर के जो दांत देखे होंगे, आगे जो चार दांत रहते हैं, उसके ऊपर दो नीचे दो जो बहुत नुकीले रहते हैं, उनको फैंग्स कहते हैं। Stalking the length of his age यानी काउंटिंग हिज एज ठीक है तो ये आपके वर्ड मीनिंग्स हैं, इनको याद कर लीजिएगा। रीड द आंसर यहाँ पे है tick the correct answer the tiger is tiger कहाँ है? In the zoo in the forest या इन द बुशेस तो ये आपको अच्छे से पता है कि वो कहाँ पे था? इन द ज़ू था। ठीक है बच्चों तो आप लोगों को वहाँ पे निशान लगा देना है in the zoo. The tiger might be waiting for tiger किसका इंतज़ार कर रहा होगा? विजिटर का डियर का या पेट्रोलिंग कार का? देखिए विजिटर से उसको कोई मतलब नहीं, क्योंकि वो ज़ू में बिल्कुल हैप्पी नहीं होता है और वो इनफैक्ट बहुत सैड होता है। तो उसको विजिटर से कोई मतलब नहीं है। पेट्रोलिंग कार्स आती हैं, जाती हैं, अपना काम करती हैं, उससे उनको कोई मतलब नहीं है। हाँ वो ज़रूर ये इमेजिन करता है कि अगर मैं फ्री होता तो मैं ऐसा करता और वो डियर का इंतज़ार करता क्योंकि वो उसका शिकार होता है, वो उसे पकड़ करके, शिकार करके जो उसकी नेचुरल लाइफ है उसको वो इमेजिन करता है और उसको मिस करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा deer. The dash of the tiger are velvet. Velvet के जैसा क्या है? आइज़ है, पैड्स है या फैंग्स हैं? तो आप लोगों ने पढ़ा था कि उसके पैड्स जो हैं वो बिल्कुल वेलवेट के जैसे हैं, बिल्कुल मुलायम हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हैं। The he hears the last voice. Last voice जो टाइगर सुनता है वो किसकी सुनता है? Near the water hole, around the house या एट नाइट। तो वाटर होल के पास वो नहीं है, घरों के पास भी वो नहीं है, वो ज़ू में है, तो वो रात में जो पेट्रोलिंग कार्स आती हैं उन्हीं की आवाज़ सुनता है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे आप अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। The pair of rhyming words are given below and आपको दो और राइमिंग वर्ड्स लिखने हैं। केज, रेज, पेज, सेज, ऐसा हो सकता है। और आप चाहें तो अपने हिसाब से भी कुछ वर्ड्स अगर आपके दिमाग में आते हैं तो वो आप लिख लीजिए। ग्रास, पास, मास, वास, है ना। तो आपको अगर और दूसरे वर्ड्स भी मिलते हैं तो आप उनको आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं।
Cars, stars, grass, wars, cell, bell, tell, well. ठीक है बच्चों, तो अभी हम आ जाते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है मैच द फॉलोइंग कॉलम्स। आपको अगर पोएम आपके दिमाग में है तो आप इसको बहुत आसानी से कर लेंगे, इट्स वेरी वेरी ईजी। तो मेरे हिसाब से ये आप आराम से होमवर्क में कर लेंगे, तो मैं आपको अभी नहीं बताऊंगी, ये आपकी पोएम में है सब चीज़ें, आप इसको होमवर्क में कर लीजिएगा। एक्सप्लेन दीज लाइंस, ये आप समझ लीजिए, इसको आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको बस, आपको मैंने पोएम समझाते वक्त भी समझाया था, एक बार फिर समझा देती हूँ। On pads of velvet quiet in his quiet rage, यहाँ पे टाइगर की बात कर रहे हैं कि वो अपने जो, जो सेल है, जो उसका पिंजरा है, केज है, उसके अंदर वो अपने जो चमकता है, उसकी धारियाँ जो हैं वो बहुत चमकदार और बहुत ब्राइट हैं, और उसके जो पैर हैं उसमें जो उसका पैड है वो कैसा है, वेलवेट के जैसा है, तो वो चलता है तो बिल्कुल आवाज़ नहीं होती, बिल्कुल शांति से वो चलता है। और इन हिज क्वाइट रेज, और उसके अंदर गुस्सा है, बहुत गुस्सा है, लेकिन फिर भी वो क्वाइट है, वो शांत है, क्योंकि वो और कुछ कर भी नहीं सकता है, वो पिंजरे के अंदर है, है ना। तो ये इन लाइंस का मतलब था। अगला है but he is locked in a concrete cell, his strength behind the bars. ठीक है, यहाँ पे आपको पता है जब हम पोएम पढ़ रहे थे तो हम बता रहे थे कि एक वो टाइगर जो अपने नेचुरल हैबिटेट में रहता है और एक वो टाइगर जो, जो ज़ू में रहता है, उनमें क्या अंतर रहता है, है ना। तो ये जो हम अभी जिस टाइगर की बात कर रहे हैं वो ज़ू में है, वो पिंजरे में है, वो केज में है, तो उसकी जितनी भी ताकत है वो सब कहाँ है, बिहाइंड द बार्स है, है ना। वो, वो उस पिंजरे के अंदर है। वो अपनी जितनी भी ताकत है, जितनी भी स्ट्रेंथ है, वो, वो यूज़ नहीं कर पा रहा है, वो उसको इस्तेमाल नहीं कर पा रहा है क्योंकि वो पिंजरे के अंदर है, है ना। चलिए, तो ये हो गया आपका, लाइंस को एक्सप्लेन कर दिया है। और क्वेश्चन आंसर्स की हम बात कर लेते हैं। ये मैंने आपको, अ, अभी मैं आपको भेज दूँगी, लेकिन क्वेश्चंस का मतलब मैं आपको समझा देती हूँ ताकि जब आप क्वेश्चन आंसर्स को लिखें तो आप उसको समझ भी पाएँ। Why does the tiger walk only a few steps? Tiger कुछ ही स्टेप्स क्यों चलता है? क्योंकि वो अपने केज के अंदर है, अपने पिंजरे के अंदर है, वो बहुत छोटा है, इसीलिए वो कुछ स्टेप्स ही चल सकता है उसमें।
Why would the tiger hide near a water hole? How would you think he would feel near a water hole? और वाई? तो आप देख सकते हैं why would the tiger hide near the water hole जो पानी का झरना था, जहाँ से पानी बहता था, वहाँ वो क्यों छुपेगा टाइगर ये हम किसकी बात कर रहे हैं? हम उस टाइगर की बात कर रहे हैं जिसको पोएट इमेजिन कर रहा है कि एक नेचुरल हैबिटेट में टाइगर जिस तरह से रहता है, उस टाइगर की बात कर रहे हैं। तो वो पानी के पास, झरने के पास या जो भी नाला है, नदी है, उसके पास वो क्यों छुपा रहेगा? वो प्लम्प डियर मोटे मोटे ताज़े ताज़े हिरनों का इंतज़ार करते हुए वहाँ छुपा रहेगा, क्योंकि वो उनका शिकार होते हैं, है ना? How do you think he would feel near the water hole water hole के के पास उसे कैसा लगेगा? He would be excited the tiger would be happy and excited है ना? वो खुश होगा कि अभी कोई टाइगर अभी कोई डियर आएगा और मैं उसके ऊपर हमला करूँगा, उसके बाद मैं उसको एंजॉय करूँगा, खाऊँगा, है ना? चलिए तो why do you think the tiger is ignoring the visitor आपको क्यों लगता है कि जो टाइगर है वो विजिटर्स को इग्नोर कर रहा है? वो इसलिए इग्नोर कर रहा है क्योंकि वो बिल्कुल अपनी ज़िंदगी से नाखुश है, वो उसको बिल्कुल पसंद नहीं है अपनी ज़िंदगी, वो जिस तरह से पिंजरे के अंदर कैद है, उसको बिल्कुल खुशी नहीं है, इसीलिए वो विजिटर्स को देखना नहीं चाहता है, उनसे उसको कोई मतलब नहीं है। Write the words which describes the tiger's movement tiger के मूवमेंट को डिस्क्राइब करते हुए जो एक वर्ड है वो है स्टॉकिंग तो आप उसको लिख लेंगे। चलिए तो हम आ जाते हैं अपने अगले अगले एक्सरसाइज की तरफ़, जो है प्ले विद वर्ड्स यहाँ पे आप कॉलम वन और कॉलम टू देख रहे हैं। यहाँ पे दो वर्ड्स हैं अलग अलग और इनको आपको ज्वाइन करके एक कंपाउंड वर्ड बनाना है, एक नया वर्ड बनाना है जिसका कोई मीनिंग होना चाहिए। जैसा कि आप देख सकते हैं वाटर होल है ना? वाटर प्लस होल को मिलाकर के क्या बन गया? वाटर होल उसी तरह से अभी हमको करना है इसको। तो सन है और यहाँ हम देख सकते हैं लाइट है तो हम इसको मैच कर देते हैं लाइट के साथ। सॉरी ये गंदा हो गया, इसको मैं फिर से कर देती हूँ। जस्ट वेट हाँ सन के साथ हमने मिला दिया लाइट को। रेन के साथ हम मिला देते हैं रेन वाटर। आर्म के साथ हम मिला देते हैं आर्म चेयर। ड्रेन के साथ हम मिला देते हैं ड्रेन क्या हो सकता है? नाली, यानी लाली का पाइप। हैंड के साथ हम वॉश को जोड़ देते हैं और अंडर के साथ हम ग्राउंड को जोड़ देते हैं। ठीक है बच्चों? तो इस तरह से आपकी पूरी एक्सरसाइज हो गई है। आप इसको नोट डाउन कर लें और अपना आ, काम कंप्लीट करके मुझे दिखाएँ वापस। ठीक है बच्चों? तो अपना ख्याल रखें और अपनी पढ़ाई करते रहें। Take care and bye bye.